हलो फ्रेंग्स मी मिश्वाखा, ग्लोबल ओंलाइन मरेध मद अपले सर्वांचा स्वागत आहे आच्चा सेशन मद अपलाला सावित्र भाई फुलेपुने इन्विसिटी दाटीज एस पेट इंटरेंस एक्जाम साथी प्रिपरेशन स्टार्ट करा ऐसा है जैसे कि अपले लेक्चर आहे अपन प्रिपेर करना रहो तो अपले इना रहा पेट एक्जाम साथी जे तुमाला हेल्फुल ठना रहे इना एक्जाम क्राक करना साथी स्टार्ट करता है ऑन्हीं है वर्षे तया न पुर्णा पंडे रिसेर्च मेतलोजी वर्तिया है जैसे कि अपले लेक्टे न पुर्णा और लेक्वार मारे जैन के लिले है संपून आभ्येसक घ्ल नोटस संपून आभ्यष क्राम Запad लेकचर्स रिकॉर्ड लेक्चरस तच्छानांत्र वीडियो लेक्चरस लाइव लेक्चरस प्लस Crash Course ठीक है जो Crash Course तुम्हाला Every Week मिलें जा Crash Course मदे एका दिवसा मदे पूर्ण रिसर्च मेथुलाजी तुमची कम्प्लीट होई रिसर्च मेथुलाजी चा स्टडी प्रत्ते क्वेड़ेस होई जे तुम्हाला Helpful धरेल कंसेप्ट पुना-पुना क्लियर करना साथी जाजी फीस है साचे नमवान रूपए आणि इकड़ी देलेला वाट्सप नमरला मेसेज करूं तुम्ही लगचा स्कोसला जोईन हो शकता और प्रिपरेशन लाज सुरुवाद करू शकता तब first unit मदे foundation of research रिसेचस पाया जो काया है तो अपलेला cover कर रहे से पाया मदे काया काया रहे तब meaning of research, motivation for research, objectives of research, characteristics of scientific method, empiricism, value neutrality, repeatability, verifiability, approaches to the research that is positivistic and interpretive, qualitative and quantitative, inductive and deductive तर basic मदे foundation of research मदे meaning, वाईशिष्ट, तानंतर हे वेगविगर methods कुटला है ते सगर foundation मदे याना रहे next unit मदे काया रहे basic terms and types of research research चेट ताइपस और basic terms काया है research ही related ते सगर second unit मदे याना रहे that is theory, concept, construct, fact, independent and dependent variables काया है methodology कुटली यूस काया जासते method, tool and techniques, types of research, research चेट ताइपस आहे वेगविगर वेगविगर ताइच्छा मदे exploratory, analytical, experimental, evaluation, impact assessment यह सगर चेट प्रकार है basic research, applied research चेट चेट प्रकार है जमेन अपलाला घैसे है तानि आपलाला एक्जाम क्लियर करना साथी help करना रहे next unit असनार है research design unit 3 पहले दोन यूनिट बगितले आपन basic concepts, types ताइपस नंतर research design अचा मदे तुम्माला steps ना रहे research design कसा केला पाईजे ताचा ना थर formulation problem थैस अगए research design मदे रिसाच design मदे ता frame मदे third hypothesis unit 4 hypothesis चार्थिक्टिक्स मीज़ वाईश्टा काया है name का hypothesis मंज़े काय है that's the definition third unit 5 मदे sample and sampling designs मुझे आपला रिसर्च कंप्लेट होड़ा साथी सांपल्स आने सांप्लिंग डिजाइन्स कशे आवश्य कसता है कि माँ तीन एमकी कंसेप्ट काये पॉपलेशन निवर्डनेट से मज़े सांप्लिंग निवर्डनेट से वेगवीड़ा पद्धती आहे कि मात त्याचे टाइप्स कुटले-कुटले आहें कि मात तेचे टाइप्स कुटले-कुटले आहें सांप्लिंग एरर मजे काये है है सग्रे युणिट 5 मदे यसनारे युणिट 6 मदे काया नारे method of research. Research methods का या काय कैई? sample survey, case study, life history, ethnography, historical and interview यह सगे कश्ण मदे यह ता, methods of research मदे, जा मदे आपन interview question, कि क्वेस्टन आया रहे सगे, वे गुले methods आपन use कर दस्तो research चार डेटा कोड़ा करने साथ, तो यह चा मदे यह उशक्ता, तो यूनित 7 मदे कायना रहे, tools of data collection, जा आपन मंचला कि tools काय काय यूज करना रहे, तो यूनित 6 मदे कायना रहे, कि काय काय निवड़ाई चेत आपलाला samples, methods कुटले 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 घेल साथ, आनि tools मजे मी question आया, कि मां interview जे सांकितले, तो as a tool मदे आपन data collection चे यूज करना स्टाइक स्टैक्स्टरीक काई होता, कि मेजर मेंन्स कुटले है, मेजर मेंनल, टाइपस कुटले है, नॉमिनल, ऊर्दिनल, स्केल, बैसिस, टाइनिक्स, एग्रिगेशन ऑफ देता, टोटल परसंटेज, घबलेशन, ताचान अंतार, बार डाइग्राम, है स्टो गोष्ण पनाउफ कशा करा च्युमा कशा कवार कंपलेच करा चाहिए सगण मत्वायओ आपन इसे खना रातidden met आपा शकनात रीसच इतिक्स मत्रीज़ की इतिक्स युथिम स्ने रहों रिसच के तो ना 6D इतिक्स तॉतिया है तो टोटल नव यूनिट आहे ताँ तैचा मदले हे ithics में तो तो टोटल नव यूनिट आहे से गोश्टी इतिक्स अहे एक्जाम परें 22 ऑगस्ल के अपली एक्जाम आहे तो परें यूनिट कवर करला है शेयर यायो शेयर में प्रैक्टिस ही होना रहा है नी कंसेप्टी क्लियर होना रहा है आणि शिवाई थेरी लेक्चर मदे देखेल आपन हे छोटी-छोटी पॉइंच जाहे उरले लाहेज जे फ़िवसरा रहा है यहीड है क्लियर करना साथी पॉइट एक्जाम् लाहेज पेट उच्ण हटा पहला स्था सक्टार्ज कारी ओप्रिसेट अनुमत्य प्रम करक्फोब्यंस पॉइंच दीशा प्रादन केर्फ मेत-ऊड़ी ऋनी डिंट होना प्रिसेट चरो collaboration dont मलाघ। अश्या प्रकारट्या संश्या रत। करावर्ती प्रेश्णा है अपले options है fundamental research मुलभूत संश्दन applied research उपयोजी संश्दन exploratory research invention संश्दन and conclusive research मेंचे निर्णायक संश्दन तो या मत याचे correct answer है first fundamental research मेंचे मुलभूत संश्दन तो मुलभूत संश्दन का अला करना अपले ला एक चांगली concept देते है और एक संश्दन सुरू करने चे दिशा देते है मजे हाँ एक basic संश्दन अपले इथे देना रहे हाँ जो research आ है प्रश्णा मतला जो research आ है तो अपले ला basic concept clear करना रहे बेसिक रिसेच मरू ने ना रहे तो fundamental research में जे काय बगुया fundamental research also known as basic research and pure research does not usually generate findings that have immediate application since practical level fundamental research is driven by curiosity and the desire to expand knowledge in a specific research area this type of research makes a specific contribution to the academic body of knowledge in the research area fundamental research में जेका एक basic research जो curiosity किमवा आपला interest नी desire नी expand उत्त ते knowledge मजे curiosity असल तवा आपले लाए खादा नवी शोद लागतू तेल पाने वर का तरंगल तेचान अन्तर Newton सा जो लोओ है कि आपल खालीच का पड़ल हाँ basic research आए fundamental research आला मतो आणि pure research बाकी चात्या मदे नवी जवीन गोश्टीन सा शोद लागला ते वेगविगा प्रकारा मदे येता पन मुलुभूत साउशदन basic साउशदन जे काया है ते आसा curiosity मदूनेत क्यूँवा आपले knowledge एक्सपांड करनेचा डिजायर मदूनेत यासा immediate application होत नाई पन तो एक शोद असतो जा मुलून ते लापन एक basic research मनुशक्तो तहे काय करता अपले आला knowledge मदे भर देता हेक fundamental research सा वैशिष्ट आयासा आपन मनुशक्तो तापली fundamental research ची concept clear जालियासे next question the sampling techniques under which population is divided into mutually exclusive groups and the researches drawn sample is called नमुना तंत्र जाच्या अंतर्गत लोग संख्या परस पर विशेश गटा मदे विभागली के लिया आहे आणी संशदक नमुना काड़तो आहे तहसे वह अपले ला sampling methods कि वह sample निवड़ाई जासता तह वह अपने एका population मदून ते निवड़तास तो मता चाव वरुन वेग भीगड़े प्रकार पढ़ लेला है जे stratified sampling, cluster sampling, snowball sampling and quota sampling है जे का प्रकार आहे तहे सगले अपने sampling techniques साहे कि वह sampling technique चाप्रकार रहे तर अपने लाए प्रशना बदे देलेला है कि which population is divided into mutually exclusive group नमुना तंतर जेचांतर का लोग संख्या परस पर विशेश के टामदे भी भाग लेगे देले है तर तो नमुना प्रकार कौन ता अपने आपने आपने साइट stratified sampling, cluster sampling, snowball sampling and quota sampling that's a correct answer आहे cluster sampling cluster sampling मिंजे का है ते आपन बोग लिया what is cluster sampling? cluster sampling is a probability sampling techniques where the researchers divide the population into multiple groups that is cluster for research तर अपलेला मायते probability and non probability प्रकार है जे अपलेला sampling निवडना साथी मदद करता है कि वा sampling साथी है 2 प्रकार है आणी probability sampling मतला एक प्रकार है जला आपन cluster sampling मनतो तर तचा मदे आपन काय करतो? आपने samples निवडना साथी techniques मदे population multiple groups मदे divide करतो वेगवगड़ groups ताहर करतो जला आपन clusters असमनतो researchers then select random groups with the simple random or the systematic random sampling techniques for the data collection and data analysis तर डेटा visualization करना साथी कि वा samzun घेना साथी तर तली technique use करना साथी जब आपन वेगवगड़ group select करतो कि वा बननाऊंतो तर तली random group कि वा सग्रेस एक पठोग पाटे एक कोड़ुने एक असे से random sampling सगतो अपलला हवे ते अभ्यास करना साथी कि वा data collection से analysis करना साथी तया तुन मग अपन निवड़तो ते cluster sampling मेचे कायता multiple groups बनो ना आणिन अंतर मत तया तुन अपन random groups कुटले पर sample में निवड़ु शकतो Example Researchers want to conduct a study to judge the performance of Sophomores in business education across the U.S. It is impossible to conduct a research study that involves the students in every university Instead by using cluster sampling the researchers can club the universities from each city into the one cluster तर इते example काई दिलेला अपलला है कि U.S. चे education आहे तेचा वरती जर अपलाला किमा तेटले university मेदे students अभ्यास करता है तेचा वरती अभ्यास करेचा है महें अपलाला शक्क्या है का तेटले सग्राच university स्टूडन्स सा data कड़ों करना ना है महां अपन तेटे cluster sampling करनार वेग भीकाई university मेदले थोड़ी थोड़ी स्टूडन्स सा अभ्यास करनार अड़ी तेटला महें अपन एकत्र क्लाप करूं जो काई अपला निश्कर्श आसेल रिजल्ट आसेल प्रत्यक university मेदे तो एक cluster निवड़ूं तेचा तुन sample मेदे निवड़ूं वेग तो अपला research conclusion असनारे कि वा research चा result आसनारे आशा प्रकर है cluster sampling अपन यूज करतास तो next third question a logic which includes drawing culmination inference from a given list of certain facts is एक खादा तरकर जामदे रेखाट ने तिल कड़स विशिष्ट तथे दिलेलेला सुचिम बदून अनुमान समाविष्ट केले केले आही तथे कशा प्रकार्च रिजनिंग असनारे कि मत ते कशा प्रकार्च फाक असनारा drawing कशा प्रकार्च असनारा रहे logic कशा असनारा options रहे त डिडेक्टिव रिजनिंग inductive reasoning objective reasoning and critical thinking या पे कि याचा correct answer असनार deductive reasoning deductive reasoning conclusion guaranteed इते conclusion अप्ले पक्क मेत जवा deductive reasoning आसते थे deductive reasoning start with a certain of general rules and proceed from there to a guaranteed specific conclusion deductive reasoning moves from the general rule to the specific application तो अप्ले एक line में असनार है कि general rule पसुन ते specific application पर अनत पोस्ता deductive reasoning में अप्ले ते काय सांगेत है स्पेसिफिक facts आया बरपूर ते आतुन एक conclusion कि में आया है ते अप्ले लाए drawn करेचा है काड़ायचा में जवा स्पेसिफिक application साथी काड़ायचा है मती कशा प्रकर से logic असनार है ते deductive प्रकर से reasoning असनार है मुन अप्ले करेक्ट आन साथी असनार है मुन अप्ले करेक्ट आन साथी ते deductive reasoning मात आपन इंड़क्टिव रिजनिंग पन बगून गिविया सोबतास इंड़क्टिव रिजनिंग मदे लिम्टिड स्कौप इंड़क्टिव रिजनिंग है और और प्रोसिट्येल से चरिज्ण पहले बगून सटन इंड़क्टिव रिजनिंग मात द आउसन इंड़क्टिव रिजनिग मात रिज्णhen अगर्तियों पहता है अले हमें तनेतन साथी आयँ का है तो चलता निन की लिभिग तरकी पर नोरा है or रैक और येयो की जसे कहीं सोपार्ये तक हानों आपक्टिव टरकैत को टोचनुपे जी ल दोच ही फिकbn आतर पाने ला चेया, उमस्मार और त्यां लाजे को साखे। जही का मज़े जावर पासता जे कुटला सेट असेल एक्षामेशन करना साथ ही त्यास सथी आपन हे वापर तो अबक्टिव बिजनिंग इस दे काईड़ी डिली डिसिजन मेकिंग इस विपेस्ट विड इन्फोरमेशन आप हैंड विच आपन इस इंकम्प्लीट जह गाही, इनकम्प्रीट असता गोष्टी, कि मैं जचे में दोग दिडेक्टिव आए कि इंड़क्टिव रिजणींग है अपलेवा समसत नहीं, कि मैं तया अटलेजा काई गोष्टी आए तया वरूंते clear होत नहीं, तया होते objective reasoning असता, मैं ज़े, taking your best shot जला आपन मनुशोक तो आशाज प्रकर चाहे तीन कंसेप्ट आपन क्लियर के लिले ले लेगता है नेक्स्ट ग्वेस्टन मदे कि मैं एमसी की मदे कुटे जरी आपन डिडेक्टिव इंडेक्टिव डिजनिग वाप परला तरी आपन तैसा एक्स्प्लेनेशन आशाज प्रकर देऊ शुकतो नेक्स्ट फोर्थ प्रिसेर्च स्टाडिज विच डिटर्माइन दे फ्रिक्वेंसी विच सम्थिंग अक्योर्स और इट्स कैजुल असेशन विच सम्थिंग येल्स इस कॉट्ट तैला काय मनता है अक्ड़े वारी जिया है ती कशा सो बत्तरी कैलकुलेट होती कि महां असिस्ट्रेट होती तर तेला आपन काय मनुशप्तो क्यों त्याचा अभ्यास करने याला काय मनुशप्तो अपने ओप्शन साहेत फॉर्मिलेटिव रिसर्च, डिस्क्रिप्टिव रिसर्च, डाग्नोस्टिक रिसर्च, एक्स्प्रिमेंटल रिसर्च तर आपन यह से करेक्ट आंसर शोधाय चाहे पड़ आपन शुरुवाती ला जानन गिवा है कि फ्रिक्वेंसी करतों कि वहां कैजर असेशन करतों काही सर्गयासा ते काड तर ते काय करतो म्यँझे टाईपस आत रिसर्च छे तमेहें ख अमधे नयका कुटला यह प्सना सी तरने कमें तरहांकोत बिलुटो रा जो को सबस्तों साल 2 शोद गना करें सब्सक्राों इसरियं को प्रमपाने दीजन और सब्सक्र मैं, इस भास्तिंस देजिए एमन के पम सदानान है उल यह अपने धायरी, और सबस्क्रमपास ही दीजन बघारेिक ही identified पाला कचालिये को बहुते है रिजन दें में और लेट बहुते हैं निर्दान सोचिदन्थ समय का जओ निए टिरर्ट टरिरिस टिर्टीक्री तुतीक्स रिसर्वियरि में विंग Miraearin टोर्भॉपक्तॉ आपना जो को रिसर्च आए तेचा बदल कि वहां तेचे महाईती कित पत सांगले तेचे बदल आपना महाईती असना जो की पतुए पर के सबासा माली को रिसर्च आपना महाँ पर्डिक्टिव जट्री यह दहां कि वहां हैolly आपना जो सब्सक्ति परशिन कायका वहां नätर शट्रीवार णसाय तधम्रमप्रमु मट आपना नमंज कि वहां चीवर्ồngकर्मकर्ति आड्यां लग्षा तुन है आप़ने डाया ड्याग्नॉस्टिक कराव लग्थ या डिया ड्याग्नॉस्टिक्स रीशर्च मदें सच अस लैकलीः रश्योड रोसी कंष्ट रिया लभीटी य जगुष्ट्या है तर secrets इसर्ट अपने अपना करेक्ट इंसर जी हो ती आलो तो डीयागनोस्टिक्स रिसर्च नेक्स्ट क्षचिन है बिजाने डिफ्ट्ट्रेंट कंडिशन्स दाट प्रिवेल इन रीसर्च तडी अंडर वीच एक्स्पीरेमेंटल और डेंटेल सार पूट आर कोड जा संशो दन वो अब्यास चांतर गत प्रवय गात्म काणी नियंत्रीद गठे उले हैद आशा विविद्ध परिस्तिति ना काय मनताद तरह एक गोष्ट इथिकले फिवेची के एक्स्पिरिमेंटल रिसर्च मदे अपल्याला कंट्रोल ग्रूप्स परती अभ्यास करावा लागतो वेरियवस जासाथ तेक कंच्रोल सस्थात कदी-कदी नस्थात पन कंच्रोल गूप्स पर तीस आपन सब्सक्राटके आपन एकस्परिमेंटल LCD रिसर्च करूश शबतो मा या मदे स्विचार लएक जैस सउषधेन आपन करतोों मने त्रीट्मेंट, इंवेस्टिकेशन, ब्ल्ुूप्रिंट, ऐनलीसी, अपन्छिते प्रयोग करतो है, तितिया आठन आलीसी डारेक्ट विशलेशन त Quickly आट है ना मनुशयक्त का ब्लूप्रिंट रूपरेशा मनुशक्तु का नियंत्रित गट आसता तया परिस्तिती ला अजी बात नाई ब्लूपरींट मंचे आपन से काई बनो ना रहो तेशा आर्या खडा आसा मनुशक्त ब्लूपरींट ला पन investigation तापास नी नियंत्रिक गट तयार के लाए अंतरची ची प्रोसेस है तिया है investigation पन जी गट आपन नी वड़तो त्या परिस्ती तिला आपन treatment मनतो मन आपला correct answer यह है first treatment in experiments a treatment is something the researchers administrate to experiment units मझे तेका units साहे तैचाव वाती administrate करना मैंचे तैचाव लक्ष देना तैचाव नियंत्रन करना जी काम है यह प्रोसेस लापन treatment असम हनतो experimental research मदे है अपला लक्षा ठेवाज है कि experimental research मदे control group चा परिस्ती तिलना कि माँ जो काई administration कराई साहे तया सगया प्रोसेस लापन treatment असम मनतो next question है six question the term is used in experimental research to reflect the restraint in the experimental condition बयोगात्मक परिस्तिती सैयम दर्शोन साथी वापरला जात्तो तर सैयम में अनतरस अपला लाइचाथ correct answer क्लिक वाईला पाईजे अपन experimental research मदे experimental conditions यूज करना जेवे कि वा control करना साथी कुटल्या गोश्टिवा पतत सैयम दर्शोन साथी कुटल्या गोश्टिवा पतत अपला ओप्शन साथ value, alternative, novelty आणी control तर सैयम दर्शोन साथी एककस गोश्ट आपन इत्ते सांगुश्ट अक्तो तो मुनुन ताथा correct answer आहे 4. control नियंतरन मझे control हाशब्दस वाए तो प्रयोगात्मक परिस्तिती सैयम दर्शोन साथी वापरला जातो नॉर्मली देखिल आपन सैयम साथी control हाशब्दस वापरता और प्रयोगात्मक सम्शदना देखिल हाँ सब्द control हाशब्दस आपन वापरतु When conducting an experiment, a control is an element that remains unchanged and unaffected by the other variables The control जो है तो कुटलास variable नि बदला जात नही, experimental research मदे It is used as benchmark और a point of comparison against which other test results are measured जा अपनला test measure करे जातात रिसेर्च एक्स्परिमेंटर रिसेर्च मदे तो इते हैं benchmark करतात, controls जातात, ते benchmark करतात कि मत आपनला चांगला result देने साथी मदद करतातात, controls नि एक्स्परिमेंटर Next question is seventh The ones that have a strong contingent effect on the relationship between an independent and dependent variables स्वतंत्र आणी अवलंबित परतंत्र चल यांचा दिल संबंदा वर ती उर आक्रमेंग प्रभाव पढ़तो कशाचा किमवा त्या गोश्टिला काई महनता त्या दोणी वर ती त्या उर अगदी हाट प्रभाव पढ़तो contingent effect पढ़तो दोगांचा relationship वर त्या गोश्टिला किमवा त्या प्रोसेस ला काई मनता किमवा त्या वरियेबल कशियासता options है dependent variable independent variable moderating variables आणी 4 है extraneous variable त्याचे correct answer है moderating variables अपला लक्षठ है वैसा है कि दोगान वरती जवा ती उर फेक्ट पढ़तो स्वतंतर चलाने अवलम विच्छला वरती तेवा तो moderating variable अस्तो आता हा नेम का काये तो समजुन गिवया a variable in research simply refers to the person, place, thing or the phenomenon that you are trying to measure in some way the best way to understand the difference between dependent and independent variable is that the meaning of each and implies by the what the words tell us about the variables are they using the variables मनचे काया है तर एकादा person जिआ आता पर्स्ट आता है तर हम पन करता memory प्लेस के इन गोलस्ट जे आस्तो तर तर हम आता तरह गोष्ट राखते अस अ अ जंवेरियेबल मने मने पता है तरह आप त्या वेरियेबल मिदे एक वेरियेबली है dependent variable है यह इंडिपेंडंडंट वेरियाबल है तो आपन सच करता स्थो ने आपन रिसर्च मदा इंपलाई करता स्थो तो तहला आपन वेरियाबल्स हम हुनतु तो moderating variables का है असताथ तो दोनी वर्थी देखेल इफेक्ट करता सताथ independent variable and dependent variable दोगन वरति ये परिणाम करतें तो असे ते moderating variables as tat next question नहीरेट status and事情 about the magnitude trained ओर behavior of the population under study is called अब घासा नुसार लोगचों चीपरिणाम प्रवरुतिंग वरतन या बदल में काईम आप पाउनी जात तेदी खिला अपन बगणा रहो पोड़े जाउन पन या प्रश्णा मद आपलेला जे अंसर मेंडा रहे ते हाइपोतेसिस मैंजे काई नेम का समझुन गिविया तर हाइपोतेसिस मैंजे अपने एक गोश्ट आजम करतो कुटली ही रीसर्च करता ना एक गोश्ट आजम करतो कि या था परिणाम असा असा आवा अड़े ते आण अंतर अपलेला कंक्लुजन काड़ून में ते हाइपोतेसिस करेक्ट होता कीचु कीचो होता ते कसो करेक्ट होता ते कसे करेक्ट नाहीं यह अपलाला conclusion मदे पटूंदे आवा लगता तो इते एक अपलाला condition दिले लेगे अब्यासन सार लोग संखे चा परिणाम प्रवरिद्धी कि वह वरतन या बदे चा विदान चे आहे ते hypothesis कशा प्रकर्चा है अपला option साथ null hypothesis 0 गुरुही तक alternative hypothesis वैकल्पी गुरुही तक descriptive hypothesis वरिणान आत्म गुरुही तक relational hypothesis मझे संबंधित गुरुही तक तो या मदे लोग संखे विश्य अपलाला वरिणान करेचा है प्रिणाम सांगेचा प्रवडूती सांगेचा मझे नेम का काय करेचा अपलाला तो वरिणान करेचा है description करेचा है मरुन हेकल सासना रहे descriptive hypothesis सासना रहे तो या अपलेला descriptive hypothesis ता प्रकार सांगता है ना रहे तर options मदे आपन जे hypothesis से प्रकार बगितला है तो समझोंगी या the null hypothesis null hypothesis में जे काय ना रहे is a typical statistical theory which suggests that no statistical relation and significance exists in a set of given single observed variables जे variable सासना तो या अपना observation करून hypothesis महांड़तास तो तर जहां hypothesis मदे कुटलास प्रकार सा statistical relationship नाही है कि वा significance नाही है तो या ना रहे null hypothesis असना between two sets of observed data and measured phenomenon जे अपन कीटी वरेस करतो एक single वरेस करतो कि वा दोन सेस मदे करतो तर त्या मदे अपना जो का रिजल्ट में तो ज़र ते अचा मदे कुटला ही संबंदना सेल तर ते null hypothesis मजे शुन्य गुरुही तक अस्ता next है in statistical hypothesis testing मजे है जे का है प्रकार है hypothesis testing से तर statistical hypothesis testing से प्रकार है तर दूसरा है प्रकार alternative hypothesis is a position that states something is happening a new theory is प्रेफर्ड इंस्टेड ऑन ओड नवीन थेरी तिता ओपन के लिए जाते कि मा लागू के लिए जाते जुन्य चा आई वजी त्यावा तेल आपन अल्टरेश्च हाइपोतेसिस मनतो it is usually condensed with the research hypothesis because it is constructed form literature review on previous studies when we make some hypothesis how do you form then do literature review the research is a step in the research the second step is a thing it is alternate hypothesis if you find the hypothesis if you find the main hypothesis If you find the 9th hypothesis then we find the alternative hypothesis In descriptive hypothesis is a correct answer to questions तो यह काया है, is a statement about existence size from the distribution of variables size, form, this is what we want to know in descriptive hypothesis कुटला ही प्रकाच, research मदे आता ही अपलेला काया संकेट लोग संकेट साब परिनाम है सगड़ अपलेला लिहाई चाहिए descriptive मनें, descriptive मदे आता है अपलेला काया संकेटले, descriptive hypothesis में, काया ही हुशकता, size, form युशकता क्यों, distribution युशकता, variables था मनुहें, description hypothesis है researchers often use a research question rather than descriptive hypothesis research question विचारता था पन descriptive hypothesis आबजी descriptive hypothesis are useful for testing statistical significance हें काशा साथी यूज करता है statistical significance यूज करना साथी होता next है, a relational hypothesis is a one that suggests variables are related in some way मझे चाह मते दोनी variables मते काई तरी समन्द आहे, मझे ते relational hypothesis आहे, a casual hypothesis is a one that suggests that a cause and effect experimental research मते cause and effects आप बैस करता हो, तई थे अपला casual hypothesis आहे, ते काया सचुस करता, cause and effect अपलेला सांगत असता, relationship exists between variables, मझे ती ते काई तरी relation variables मते आहे null hypothesis मते, दोनी मते काही समन्द नस्तो, आणे relational hypothesis मते, अगर मते काही तरी समन्द नस्तो an example of relational hypothesis is that significant relationship exists between smoking and obesity, उदारन अर्थ काय दिलेला है कि तेने smoking आणे obesity या दोनी मते काही तरी relation आहे, मंझे ते relational hypothesis आहे आसा अपन मुनुशक्त है, एक example देने अपने दिलेला है next question नाइन्थ which principle advocates the similarities or the sequential use of qualitative and quantitative method of investigation ता पास नीचे गुनात्मक आणे परिणात्मक पद्द ये कासे विड़ी कि वाँ अडुक्रमिक वाप्राचे तत्वा समर्थन करते तेतप वे एक तत्वा है जा मदे qualitative method F whom आपर आपन करतो research मदे तत्व सिंड्वां नीचे आपका qualitative and qualitative methodology method F would allow us to read not by source तत्याचा वान चेवां करते वाप्छनस और रिजिबल करते और पीन आपका ठीच दीजैन, प्रिंसिपल ओफेश्टिंग, साँचनी छाय से टत्वा, तरह टीच टाईक, एंसे साइफ फर्स्ट्प्रिंसिपल ओफ ट्रिंसिपल ओफ्रेदो ओफ ट्रीकोड़ा चे तत्व पर्स्टिंग, तीकोड़ा चाय आपना प्रिंसिपल अपन मनुशक्तों त्रैंगुलेशन अल्सों प्रिंसिपल अपन मनुशक्तों करेet नान मनुशक्तों मनुशक्तों से बीजन अनुशक्ते सब्सक्तों वीवशक्तों प्रिंसिपल अपन मनुशक्तों मतुट अपन में। नेक्स्स्ट प्वेशिन्हें गट्ण कंडुक्टेडवन डिफरेंट सांपल गुरूप्स अधिकर टॉपल्स निफ्रेंट inac इंटरल्स ताइम इंटरल्स। जाक्क्रूस सेक्ष्टनल्स त्टिच्ग्टू शाओक्र टिजनले मेरे लाफशनल्स स्टिजिए केना गोवाख वन्सो पार्टूस स्टिज एक एक एकार चन राती लुपवत टिजनल्स त्पपाने करी आप अपछे क्रॉस सेक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अकष हम पर को आज़े का था था रिट्रब शेंपर लेक्ट बद था पर करावाभान अपन सफुपान सब्सक्राइब ऑपन खर पना सब्सक्राइब देल में धक्र तो था रिखाड़ कृणश्छ नव्धोल शेंपर करणा सिंपर खर था था रिखाड़ुनास भी स्टाइब आपने पाइस करने वेघवगा गीवन टाइम मदे दीलेला होता अब्भास करने साथी मनुद तेचे करेक्ट अपलेला है मिला आलो ताच अपले रिसेट में दरखे दहा प्वस्टेंस इंट्रेंस अपलेला है तो नहीं वड़ोता है मैं जहहें कि आपने कुस्च्ट्स नहीं सीक डिऴाने उति है अप्ला अभ्यासी कम्पलेट हुई लुपनेयस फैल क्लेजबय bureaucण अच्वंट केरें आपनेंच्ट्स लक्च्टर नाही गतार है न el consisteહ कोष्च्ट्स 10 कंसेप्ट दातबाई लुद्यों अच्छे सेसे सकती धन्यवाद